अभी तक आपने मेरी जो वीडियो देखी है वो एक साइड में और ये वीडियो एक साइड में, लोगों का ज्ञान एक साइड में और ये वीडियो की ट्रिक एक साइड में। ये वीडियो आपको बना देगी करोड़पति लखपति। भले आज आपके पास पैसा नहीं है, लेकिन दो साल के बाद बोलोगे मोटी चाल मोटा पैसा, उस टाइप से, ठीक है। तो वीडियो पूरा देख लेना। वीडियो शॉर्ट टाइम के लिए वीडियो कभी भी हट सकता है, वीडियो सेव भी कर लेना। और सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताता हूँ, इस वीडियो पे होगा 500 लाइक्स का टारगेट एंड 200-250 कमेंट्स। अगर 200-250 कमेंट्स करते हो तो नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी वो रहेगी जैकपॉट मैचेस की ट्रिक के ऊपर। तो आपका भाई अपने पूरे राज खोलने को रेडी है, बस आप रेडी हो जाओ। चलो भाई वीडियो पॉज करो और कॉपी पेन लेके बैठ जाओ, क्योंकि वीडियो कभी भी हट सकती है। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं अपनी पहली ट्रिक, सबसे पुरानी और असरदार और नामदार, first wicket ball not. First wicket ball not की ट्रिक। तो अपनी जो फर्स्ट wicket ball not की ट्रिक ऐसी है कि जो भी मैच में फर्स्ट wicket जाता है वो 20 बॉल के अंदर जाता है, ठीक है। ये 101% वाली बात नहीं है, लेकिन 80% 90% आपको ये देखने को मिलता है। इसको मैं आपको ब्रॉड में एक्सप्लेन करता हूँ, तो ध्यान से सुन लो। अभी मैच चल रहा है चेन्नई का और मुंबई का। चेन्नई पहले बैटिंग करने को आई और चेन्नई की wicket आपको 20 बॉल के अंदर मिल जाएगी, पहली wicket, ठीक है। अगर लॉस होता है तो मुंबई की सेकेंड इनिंग में आपको फर्स्ट wicket मिल जाएगी 20 बॉल के अंदर। तो कहने का मतलब सिंपल है, एक मैच में दो इनिंग में से किसी एक इनिंग में 20 बॉल के अंदर आपको wicket मिल जाएगी और इससे आप पैसा कमा सकते हो। या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक ही मैच में दोनों ही इनिंग में wicket जल्दी चला गया। जैसे अपना कल वाला देख लो, आरसीबी और पंजाब वाला देख लेना, आपके सामने कब wicket गया कब नहीं गया। बिग बैश में इतने सारे विकेट्स आ गए दोनों इनिंग में, लेकिन मैं आपको बता तो रहा हूँ, लेकिन इस ट्रिक में एक प्रॉब्लम है। कभी-कभी दोनों इनिंग्स में 20 बॉल के आगे wicket जाती है, ठीक है। उस टाइम पे आपको निराश नहीं होना है, आपको पेशेंस लूज नहीं करना है, वेट करना है भाई। ये आपको छोटा छोटा करके छोटा छोटा करके पैसा बना के देगी। एक साल में बहुत ज़्यादा मैचेस होते हैं, आप धीरे धीरे करके पैसा बना लोगे मेरे भाई। अगर आपके पास दस हज़ार है तो एक महीने में आप, महीने का छोड़ो, इस आईपीएल में ही आप दस का दस कर सकते हो, मतलब दस का बीस हो जाएगा आपका। तो ट्रिक मैंने बता दी आपको कि एक ही आपको डायलॉग याद रखना है। एक मैच में दोनों में से किसी एक इनिंग में बीस बॉल के अंदर wicket आता है, या फर्स्ट इनिंग में आ सकता है या फिर सेकेंड इनिंग में आ सकता है, कभी-कभी दोनों में आ सकता है, कभी-कभी नहीं आएगा। बहुत कम टाइम होता है कि वैसा नहीं होता है, स्पेशली इंडिया के पिचेस में। लेकिन जब मैचेस होगा फॉरेन में, आपको दिखेगी गोरी गोरी लड़की, तो प्लेयर का तो wicket आ ही जाएगा ना मेरे भाई। तो उस हिसाब से चलता है। फेकम फेकी नहीं कर रहा हूँ, लोगों के स्क्रीनशॉट देख लेना, लोग कितना खुश है इस ट्रिक को लेके। तो अभी तक आपने मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में। वीडियो हटी फिर भी आपको ऐसा नॉलेज मिलता रहेगा। मैं वहाँ पे मेरे ट्रिक्स को एक्सपोज भी करता हूँ और बताता हूँ कि कितने टाइम Profit में रहता है। चलिए नेक्स्ट ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं। अभी जो सेकेंड ट्रिक है, ये जो ट्रिक है ना भाई, ये बहुत कम बार आप, आपको अप्लाई करने को मिलेगा। जैसे कि इस ट्रिक में थोड़ा सा अलग ही अंदाज है, तो ध्यान से सुन लेना, ईयरफोन लगा लेना और नोट्स बनाते रहना भाई। तो ये जो ट्रिक है इसमें क्या है कि अगर कोई टीम है, मान लो चेन्नई और आरसीबी, चेन्नई ने थोड़ा कम स्कोर किया, एवरेज ही कर लिया 120 130, लेकिन यार आरसीबी ने बहुत अच्छे से चेस कर लिया। आरसीबी का बस एक ही wicket गया, ठीक है, आरसीबी का बस एक ही wicket गया। उस टाइम पे क्या होता है, जब आरसीबी का नेक्स्ट मैच होगा, ठीक है, जब आरसीबी का नेक्स्ट मैच होगा तो उस मैच में आरसीबी के जो ओपनर्स है, जिन्होंने लास्ट मैच में धमाकेदार पारी खेली थी, उन दोनों में से कोई एक प्लेयर आउट होगा या दोनों आउट हो सकते हैं, बट जल्दी से wicket आएगा, मतलब आपका फर्स्ट wicket ball not आराम से हो जाएगा। मान लो आपने तीनों के ऊपर पैसा लगा दिया, दो ओपनर्स पे और फर्स्ट wicket ball not पे, दो पास हो गए, एक फेल हो गया, ठीक है, फिर भी आप पैसा कमा रहे हो, क्यों? सही है ना? अगर तीनों के तीनों पास हो गए तो Profit ट्रिपल। सिंपल सी बात है, ये चीज़ें होती है। आप स्क्रीनशॉट देख लेना, आईपीएल का ही देख लो मेरे भाई, दूर क्यों जाना है। तो ट्रिक का एक ही मतलब है कि जब कोई टीम किसी टीम को नो wicket से हरा देती है तो वो टीम नेक्स्ट मैच में जब खेलने आते हैं तो उनके ओपनर्स परफॉर्म करते नहीं है, ठीक है। क्लियर हो गया? अगर क्लियर नहीं है फिर से सुनना, और क्लियर करना है तो telegram channel ज्वाइन करना, ठीक है। ट्रिक की लेवल आगे जाके जाके आपको एक नेक्स्ट लेवल तक लेके जाएगी, पूरा वीडियो देख लेना। नेक्स्ट है हंड्रेड एंड नॉट. ये मिस्टर भाई की ट्रिक है, ठीक है, अच्छी इसलिए शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, उनके बहुत सारे tricks हैं। तो हंड्रेड बॉल जब भी कोई प्लेयर हंड्रेड बनाता है, ठीक है, तो नेक्स्ट मैच में वो ख़राब परफॉर्म करता है, ठीक है। अब ये ट्रिक बहुत लोगों को पता चली है, इसलिए थोड़ा कम काम करती है, लेकिन काम करती है। और एक एडिशनल बात याद रखना, जब कोई आंडू पांडू प्लेयर, ठीक है, जिससे मतलब एक आइकॉन, मतलब कुछ प्लेयर्स होते हैं जो कि आइकॉन बनते हैं, cricket icons, Virat Kohli, Rohit Sharma, Shubman Gill, India में और ऋतुराज गायकवाड़, वेस्टर्न कंट्रीज में Joe Root, Ben Stokes, Jos Buttler. लेकिन कुछ प्लेयर्स जैसे कि सैम करन, लिविंगस्टन, रसेल, इंडिया में हुड्डा, हार्दिक पांड्या, ऐसे जो प्लेयर्स होते हैं ना, जो आंडू पांडू प्लेयर्स, तो ये जो आंडू पांडू प्लेयर है ना, एक मैच में खेलते हैं, ठीक है, पचास साठ मारेंगे, नेक्स्ट मैच में फेल हो जाएंगे। शिमरन हेटमायर, निकोलस पूरन, ऐसे प्लेयर है। सबसे बेस्ट बोलूँ ना तो राइली रूसो, उसका तो फंडा ही अलग है, साठ सत्तर बना लेगा, नेक्स्ट मैच में जीरो हो जाएगा, फिर साठ सत्तर जीरो। तो इस ट्रिक में क्या है, कोई भी ऐसा आंडू पांडू प्लेयर आपको दिखता है, अगर वो पचास साठ बनाता है तो नेक्स्ट मैच में उसका बॉल नॉट लेना है आपको, आप पैसा बना लोगे चुटकी में। कैसा? चुटकी में, ठीक है। अभी आप सैम करन का एग्जाम्पल देख लेना, ठीक है, निकोलस पूरन भी आउट हो जाएगा नेक्स्ट मैच में, ठीक है। तो ये आपका तीसरा ट्रिक यहाँ पे कंप्लीट। अब आते हैं उस ट्रिक के ऊपर जो मैंने अभी तक रिवील नहीं किया है। तो वीडियो में वो ट्रिक अभी रिवील करने वाला हूँ, तो एक्साइटमेंट आपकी बढ़नी चाहिए। तो एक ऐसा ट्रिक है देखो, अगर कोई player back to back same run बनाता है, यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो स्क्रीनशॉट, एक ऋतुराज गायकवाड़ का होगा, एक विराट कोहली का भी है और एक रुसो का भी है, ठीक है, राइली रुसो। अगर कोई प्लेयर सेम रन दो मैचेस में बनाता है लगातार, मान लो पंद्रह रन बना लिए, पंद्रह पंद्रह बना लिए, तो दोनों मैच में सेम स्कोर हुआ है उसका, तो उसका जो थर्ड मैच होगा उसमें वो जल्दी आउट हो जाएगा, जल्दी आउट हो जाएगा या फिर जो दोनों मैच में स्कोर बनाए ना उससे कम ही स्कोर बनाएगा वो। एक तो सिंगल रन पे आउट हो जाएगा या फिर आपका बॉल नॉट पास हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर समझ में आ गई। तो बात क्या है कि सेम रन बनाता है कंसेक्यूटिव मैचेस में, मतलब लगातार दो मैच में सेम स्कोर बनाया उसने, मान लो तीस रन बना लिए, तीस तीस, तो नेक्स्ट मैच में वो जल्दी आउट हो जाएगा। जल्दी से मतलब कि भाई उसका बॉल नॉट पास हो जाएगा। तो ये बस मैंने फर्स्ट टाइम किसी को बताया ये ट्रिक, सबके साथ शेयर करना और मज़े लेना, क्योंकि ये भी ट्रिक बहुत रेयर होती है और जो चीज़ बहुत रेयर होती है वो पता है आपको असरदार होती है। अभी नेक्स्ट जो अपना फंडा है, ट्रिक समझो जो भी समझो, कितना भी बड़ा बैट्समैन होने दे, क्या बोलता, कितना भी बड़ा बैट्समैन होने दे, वो दो मैचेस तीन मैचेस मैक्स टू मैक्स अच्छा परफॉर्म करता, उसके बाद में वो अच्छा परफॉर्म नहीं करता। विराट कोहली का भी देख ले, जिस साल उसने 900 रन प्लस बनाए थे, उसका तुझे यहाँ पे मैं सीन सेट करके देता हूँ, देख लेना स्क्रीनशॉट पे, ठीक है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पे देख सकते हो उसका स्कोर दो मैच तीन मैच में अच्छा बनता है, उसके बाद में एक मैच वो फेल हो जाता है। देखो विराट कोहली ने दो तीन मैच में अच्छा खेला, तो थर्ड मैच में उसका ओपन ही होता है, twenty seven twenty eight ball open होता है, तो पाँच छः बॉल उसको और खेल खेलने दो ना, उसके बाद wicket नॉट ले लो, पास हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात याद रखनी है कि कितना भी बड़ा तुरम खान क्यों ना हो, वो दो या तीन मैच अच्छा खेलता है, उसके बाद में उसका wicket जाता है। ये बस फ्रेंचाइजी लीग में अप्लाई करना है, वुमेन्स में वीमेंस में ये अप्लाई नहीं करना है। वुमेन्स में कुछ प्लेयर्स है जैसे कि सूजी बेट्स, जो इसमें अप्लाई नहीं होती है, तो वुमेन्स में ये चीज़ अप्लाई मत करो, मेंस में करो और मज़े ले लो। ट्रिक नंबर सिक्स पे आते हैं, अच्छी ट्रिक है, एक बात याद रखना, ठीक है, अगर कोई प्लेयर अच्छा खेल नहीं रहा है तो अच्छा खेलेगा भी नहीं, ठीक है, ये बात याद रखना। अगर कोई प्लेयर अगर अच्छा खेल नहीं रहा है ना, जैसे कि मैंने लास्ट ईयर हुड्डा का बताया था एक वीडियो में, हुड्डा लास्ट ईयर कुछ नहीं किया। अगर जिस प्लेयर का परफॉर्मेंस ख़राब है, जैसे कि इस साल आईपीएल में क्विंटन डिकॉक का रिसेंटली परफॉर्मेंस बहुत ख़राब है, चांसेस ऐसा है कि डिकॉक भैया इस साल थोड़ा फ्लॉप लग रहा है और जो प्लेयर अच्छा खेलता है वो अच्छा खेलता ही रहेगा। तो इससे आपको दो चीज़ें पता चल गई कि रिस्क कब लेना है, कब नहीं लेना है। बड़ा प्लेयर है, अच्छा फॉर्म है उसका, मत लेना, ठीक है। एंड ख़राब है, अगर कोई प्लेयर का परफॉर्मेंस ख़राब चल रहा है तो उसका लेना। जैसे कि विराट कोहली का ही देख लो आप, एक सीज़न आप ऊपर देख सकते हो कि यार कितना ख़राब था उसका एंड उसने कितना ख़राब परफॉर्मेंस दिया। तो ये कुछ पॉइंट्स होते हैं जो आपको याद रखने हैं, इनसे आप लाखों बना सकते हो मेरे भाई, कुछ टाइम बाद करोड़ों। अभी इसके बाद जो अपना लास्ट ट्रिक है, बहुत सारे बंदे पूछते हैं मुझे कि व्यास भाई आप कैसे सेट करते हो, कैसे समझते हो। तो दो चीज़ें रहती है, मैचअप्स एंड स्ट्रेट्स। मैचअप्स मतलब जैसे कि आपने देखा कि मैक्सवेल का हरप्रीत ब्रार के खिलाफ बहुत गंदा रिकॉर्ड है और उसका wicket आया भी, ये चीज़ मुझे पता थी। क्यों? मुझे मैचअप्स पता थी। रबाडा फाफ डुप्लेसी को बहुत बार आउट किया है, ये सबको पता है, जिसको पता है उसने वो चीज़ करनी चाहिए ना। समझ में आ रहा है आपको? जैसे कि चहल wicket लेता है सेकेंड इनिंग में, अब ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये चीज़ एक स्टैट्स है, बहुत अच्छा स्टैट्स की चहल सेकेंड इनिंग में बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस देता है, बहुत अच्छी wicket निकालता है। वही कुलदीप यादव फर्स्ट इनिंग में बहुत अच्छी wicket निकालता है, सेकेंड इनिंग में उतने विकेट्स नहीं निकाल पाता है। तो ये स्टैट्स है, आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे स्टैट्स आपको मिलेंगे मेरे यूट्यूब मतलब telegram channel पे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में दिया है, ठीक है। और दूसरी बात, स्टैट्स है, मैचअप्स भी बता दिया आपको। स्टैट्स मतलब क्या है, कोई प्लेयर फर्स्ट इनिंग अच्छा खेलता है, कोई प्लेयर सेकंड इनिंग अच्छा खेलता है। जिसका फर्स्ट इनिंग का एवरेज अच्छा है उसका ball not wicket not मत लेना। जिसका फर्स्ट इनिंग का एवरेज ख़राब है, सेकंड इनिंग का अच्छा है, तो उस हिसाब से आप सोच सकते हो कि भाई इसका लेना है नहीं लेना है, ठीक है। एवरेज बहुत काम का होता है, क्यों? गाड़ी लेते टाइम अपना एवरेज देखते हैं ना, कितना एवरेज देती है, कितना माइलेज देती है। तो चलिए वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। प्लीज़ यार इस वीडियो पे लाइक करना, मैं ज़्यादा नहीं बोलता हूँ ना, लाइक करना और comment ज़रूर करना, ठीक है। फिर आपको मिलती है नेक्स्ट वीडियो जो कि होगी मैच के ऊपर कि जैकपॉट की ट्रिक क्या होनी चाहिए।